नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। उत्तराखंड के हल्द्वानी में जो दंगा हुआ है, अब उसकी हकीकत सामने आने लगी है। जैसे जैसे पुलिस की जांच आगे बढ़ रही है तो पता चल रहा है कि ये जो दंगा था, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया कि ये सुनियोजित दंगा था, क्योंकि जिस तरह से पत्थरों को छतों पर इकट्ठा किया गया, इससे यह पता लग रहा था कि ये हमला करने के लिए ही पत्थरों को वहां इकट्ठा किया गया था। और इतना ही नहीं, पूरी एक प्लानिंग के तहत पुलिस की टीम और पत्रकारों पर हमला हुआ, आम नागरिकों के वाहन को जला दिया गया। इसके लिए ज्वलनशील पदार्थ, गोली, कट्टा, तमंचा, ये सब इकट्ठा किया गया। और अब जो खुलासा हो रहा है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के सांसद, उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी ब्रजलाल जी ने खुलासा किया है, उन्होंने कहा कि जिस तरह का ट्रेंड अब दिखने में सामने आ रहा है, जिस तरह से पुलिस पार्टी पर घेर कर हमला किया गया, जिस तरह से वाहनों को आग लगाई गई, जिस तरह से थाने में आग लगाई गई, अब बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि जो बैन PFI है, कहीं ना कहीं उसका रोल इसमें सामने आता दिखाई दे रहा है। क्योंकि ब्रजलाल जी डीजीपी रहे हैं और एक लंबा उनको अनुभव है पुलिस विभाग का, वो ये कह रहे हैं कि जिस तरह की चीजें सामने आ रही हैं, क्योंकि पुलिस विभाग में उनकी अभी भी टच में है वो, और लोगों से बातचीत हुई है, जिस तरह से हमले हुए हैं, जिस तरह से लोगों का इनपुट मिला है, इंटेलिजेंस इनपुट था, वो ये कह रहे हैं कि देखिए पुलिस को ये तो अंदेशा था कि पब्लिक इकट्ठी होगी और वो पब्लिक इकट्ठी होकर प्रतिकार कर सकती है, पथराव भी कर सकती है, इसके लिए पुलिस तैयारी में थी। लेकिन पूरा मोहल्ला महिलाओं को आगे करके, बच्चों को आगे करके वो पुलिस और पत्रकारों पर जानलेवा हमला करेगा, ये किसी ने सोचा नहीं था। यहां से चीजें खुलकर सामने आ रही हैं। जिस तरह से अब वीडियो फुटेज की जांच हो रही है, पुष्कर सिंह धामी ने साफ कर दिया कि जितने भी दंगाई हैं इनसे ही वसूली की जाएगी, जितना भी इन्होंने प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया है, सरकारी वाहनों में आग लगाई है। यानी पुष्कर सिंह धामी ने भी साफ कर दिया कि वो भी Yogi जी की तर्ज पर चल रहे हैं, बुलडोजर भी चलाया जाएगा और जो दंगाई हैं उनके खिलाफ भी कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आपने देखा जैसे ये दंगा भड़का, पुष्कर सिंह धामी ने देखते ही गोली मारने के जो आदेश दिए, उसी का कारण है कि ये दंगाई अपने घरों में दुबक गए। और अब पुलिस पूरे मोहल्लों को घेर कर सर्च अभियान चलाए हुए है, एक एक दंगाइयों को पकड़ा जा रहा है, उसके लिए पहचान की जा रही है। और जो राज्य के डीजीपी हैं उत्तराखंड के, वो कह रहे हैं कि हमारे पास ऐसी वीडियो फुटेज हैं, उसके आधार पर हम ये तय कर रहे हैं कि कौन कौन दंगे में शामिल हो सकता है। ज्यादातर चीजें जो सामने आ गई हैं, जैसे मैंने बताया कि PFI का नाम सामने आ रहा है, कुछ लोग जिनको पुलिस ने गिरफ्तार किया है वो बता रहे हैं कि मस्जिद के जरिए, लोगों की मोहल्लों में मीटिंग के जरिए इस बात की तैयारी की गई कि अगर ये अतिक्रमण हटाने के लिए यहां की पुलिस और नगर निगम के लोग आते हैं तो हमको किस तरह से इस पर हमला करना है, योजना बनाई गई, लोगों को तय किया गया। और अब इसमें पहले की तरह हम देख रहे हैं कि वही ट्रेंड है जो Delhi दंगे में था, वही ट्रेंड चल रहा है जो हरियाणा के नूह में था, वही ट्रेंड चल रहा है जो Mumbai में हमला हुआ अभी राम यात्रा पर। यानी एक रणनीति के तहत पहले हमला करो, आगाजनी करो, हत्या कर दो, और उसके बाद एक टीम बी जिसमें कुछ पत्रकार हैं, कुछ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं और कुछ उसमें राजनीतिक दल हैं, वो उनके बचाव में उतरेंगे। सोशल मीडिया पर आप देखिए तो मोहम्मद जुबैर और उसके जैसे बहुत सारे लोग अब जो दंगाई हैं उनकी वीडियो और फोटो को वायरल करते हुए पुलिस को ही दोषी बता रहे हैं, उत्तराखंड सरकार को ही दोषी बता रहे हैं। और जुबैर तो ये कह रहा है, देखिए जी महिलाओं को क्यों खदेड़ा गया, वो कह रहे हैं साहब पुलिस के साथ ये कौन है जो पथराव कर रहे हैं। तो भैया पुलिस के साथ पथराव कौन कर रहे हैं हेलमेट पहने हुए, वो पुलिस के सूत्र बता रहे हैं कि भैया हम जब किसी भी इस तरह की रेड में जाते हैं तो पुलिस बल की भारी मौजूदगी यानी भारी मात्रा में उनकी जरूरत होती है, और उसके लिए जो सिविल वर्दी में है यानी जो खाकी वर्दी में भी नहीं है, क्राइम ब्रांच के लोग हैं, वो पहले से सादे वेश में वहां उपस्थित होते हैं ताकि जो हमलावर हैं या इस तरह की कोई षड्यंत्रकारी योजना बना रहा हो उसकी जानकारी हो सके। तो पुलिस के साथ सिविल वर्दी में पुलिस के ही लोग हैं। अब उन पर अगर पथराव हो रहा है और वो अगर गोली चला देते तो सोचिए क्या होता, कितने दंगाई मारे जाते। और अगर 10 20 50 दंगाई मार दिए जाते, पुलिस की गोली से मरते, दो चार महिलाएं मर जाती जो उन दंगाइयों को और पत्थरबाजों को बचा रही थी। निश्चित रूप से शील्ड बनाई हुई थी, जैसा आप कश्मीर में देखते हैं कि आतंकवादी कोई आया, जैसे ही सेना सुरक्षा बल कार्रवाई करते हैं, ये महिलाएं और बच्चे उस सुरक्षा कर्मियों के ऊपर पथराव कर देते हैं, सामने खड़े हो जाते हैं। आपने शाहीन बाग में देखा, Delhi में जब शाहीन बाग बने, यही महिलाएं थी जिसको ये जो PFI के लोग थे ये कह रहे थे ये हमारी शेरनियां हैं, और देखिए किस तरह से ये शेरनियां डटकर सड़क पर बैठी हैं। पुलिस के सामने सबसे पहले चीख चीख कर यही आती हैं, पुलिस को उकसाती हैं, मीडिया के कैमरे तैयार रहते हैं इनके, ताकि एक भी डंडा महिला पर पड़े तो ये फोटो क्लिक करें और ये कहें देखो पुलिस महिलाओं को मार रही है। और इतना ही नहीं, ये हेडिंग देते हैं मुस्लिम महिलाओं पर पुलिस का हमला। सोचिए, एक तो दंगा, पुलिसकर्मी घायल हुए हैं, 300 से अधिक लोग घायल हैं, पत्रकारों को एक मकान में बंद करके जिंदा जलाने का प्रयास हुआ है। पुलिसकर्मी महिलाएं बता रही हैं कि हमको एक घर में जब हम छुपे पथराव के स्थिति में, तो हमको घर के अंदर आग लगाकर जलाकर मार देने का षड्यंत्र किया गया।
इस पर भी कुछ लोग अभी भी पक्ष में उतरे हुए हैं और उनकी दलीलें ये हैं कि देखिए जी, ये जो कार्रवाई थी बुलडोजर की ये गलत हुई है, किसी का धार्मिक स्थल कैसे गिरा दोगे और कैसे आप महिलाओं को खदेड़ दोगे, इस तरह की बातें चलाई जा रही हैं। ये जो लोग इस तरह के हैं, मैं तो ये कहता हूं कि उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि धामी जी ने यह आदेश दिया है पुलिस को कि जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कोई किसी भड़काऊ पोस्ट को करता है उसके खिलाफ भी NSA लगाया जाए। ये जो दंगे में शामिल हैं इनके खिलाफ भी NSA लगाया जाए और ये बहुत जरूरी है, क्योंकि मोहम्मद जुबैर हो या इस जैसे जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से उनके पक्ष में खड़े हो रहे हैं, जिन्होंने पुलिसकर्मियों को घायल कर दिया, जिन्होंने पत्रकारों पर हमला कर दिया, जिन्होंने छह लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी, और नैरेटिव गढ़ने के लिए, ये देखिए, ये सिद्ध करने के लिए कि हिंदुओं ने हमला किया या पुलिस ने हमला किया। ठीक उसी तरह याद करिए Delhi में जब लाल किला कांड हुआ था, जो किसान आंदोलन के वेश में लोग बैठे थे, ट्रैक्टर पलटने से किसान की मौत हुई, उसको सिद्ध करने में ये सारे वामपंथी लग गए कि साहब Delhi पुलिस की गोली से ये सिख मरा है। इसी तरह का नैरेटिव इस दंगे में किया गया है, ऐसा पुलिस का कहना है। पुलिस का सूत्र ये कह रहे हैं कि हमने कोई भी गोली नहीं चलाई, पत्थर उधर से हो रहे थे, हमने भी जवाब में अपने बचाव में पत्थर एक दो फेंके, लेकिन उस पत्थर से कोई मरा नहीं है। इसका मतलब ये जांच का विषय है कि वो जो लोगों की मौत हुई है, जिसमें दलितों की हत्या कर दी, एक दलित है अजय नाम का, उसकी गोली मारकर हत्या कर दी, ऐसे तीन चार हिंदुओं को मार दिया गया, उनकी दुकानें जला दी गई। तब फिर सवाल ये उठ रहा है कि जो दूसरे पक्ष के लोग कुछ मारे गए हैं, क्या उनको PFI के किसी सदस्यों ने ही मार दिया ताकि वो नैरेटिव बना सके कि पुलिस ने देखिए मुस्लिम के बच्चों को मार दिया। इसकी जांच करी जा रही है, आदेश दे दिए गए हैं, पुलिस बिल्कुल अलर्ट मोड पर है। लेकिन इतना तय है कि पुष्कर सिंह धामी ने यह तो सिद्ध कर दिया कि वो किसी भी तरह से Yogi जी के छोटे भाई सिद्ध हो रहे हैं, Yogi जी से किसी भी तरह से कम नहीं है, ऐसा दिखाई दे रहा है। उम्मीद यही कर रहे थे धामी जी से, जिस तरह से उनके जैसे ही वो CM बने हैं पुष्कर सिंह धामी, उसके बाद हमने जो देखा है मजारों पर, अवैध मजारों पर जो कार्रवाई हुई है, पूरे उत्तराखंड में उसकी तारीफ हो रही थी। और जिस तरह से अभी उन्होंने यूसीसी पर बात की है, बिल बनाया है, इसकी पूरे देश में तारीफ हो रही है। मैंने तो देखा है विदेशों तक में भी इस बात की तारीफ हो रही थी कि पुष्कर सिंह धामी ने जो कानून बनाया है कि उत्तराखंड में यदि कोई लड़का लड़की लिव इन रिलेशनशिप में रहेंगे, बेशक वो उनकी मर्जी है, उनके पास कोर्ट का पेपर हो, उनके मां-बाप को सूचना दिए बगैर उनको कोई भी किराए पर नहीं रखेगा। ये जो कानून है इसकी दुनिया में तारीफ हो रही है। पुष्कर सिंह धामी ने दिखा दिया है कि वो जहां एक तरफ बहुत सहज और सहनशील नेता हैं, दूसरी तरफ वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में Yogi से कतई कम नहीं है। Yogi जी के नक्शे कदम पर चलते हुए ही दंगाइयों पर सख्त कार्रवाई का उन्होंने डीजीपी को और पूरे अधिकारियों को आदेश दे दिया है और उसके कारण पुलिस एक्शन मोड में है, दंगाई घबराए हुए हैं और इसलिए उनकी टीम बी जो है पत्रकार और बाकी लोग वो मैदान में उतरे हुए हैं, उनके बचाव में तरह तरह की दलीलें दे रहे हैं। लेकिन हम सबको यह समझना होगा कि कुछ लोग देश का माहौल खराब करने की कोशिश में हैं, क्योंकि पुष्कर सिंह धामी वो हैं जिन्होंने इस देश में इतिहास रचा है यूसीसी को अपने प्रदेश में सबसे पहले लागू करके। उसमें तो Yogi जी से भी एक कदम आगे निकल गए हैं, लेकिन यह होना ही था। क्यों? क्योंकि वहां पर तौकीर रजा जैसे लोग हैं जो पिछले काफी दिनों से भड़काने की कोशिश कर रहे थे। तो अब एक सवाल यह है कि जो लोग दंगाइयों के पक्ष में दलीलें दे रहे हैं, जो लोग उनके बारे में पोस्ट लिख रहे हैं, उनसे एक सवाल है कि क्या पुष्कर सिंह धामी की पुलिस या नगर निगम के लोग अपनी मनमर्जी से बुलडोजर लेके चल पड़े थे? जी नहीं, कोर्ट के आदेश पर यह कार्रवाई थी। तब फिर उस कार्रवाई को जो कि कोर्ट के आदेश पर हो रही थी, कोई गलत कैसे ठहरा सकता है? पुलिस पर हुए हमले, पत्रकार पर हुए हमले को कोई कैसे सही ठहरा सकता है? दंगा दोनों तरफ से होता है, लेकिन यहां केवल एक तरफ से हुआ है और वो है घुसपैठिए। बांग्लादेशी घुसपैठियों ने पूरी योजनाबद्ध तरीके से पुलिस पार्टी पर हमला किया है। एक्शन होना अभी बाकी है। पुलिस पूरी तत्परता से क्षेत्र की शांति बहाल करने के लिए लगी हुई है। अब इस समय थर-थर कांप रहे हैं वो लोग जिन्होंने पुलिस पर हमले किए थे, लेकिन पुष्कर सिंह धामी कड़ी कार्रवाई कर रहे हैं, जिससे एक पूरे देश में मैसेज गया है, जहां भाजपा की सरकारें हैं निश्चित रूप से हिंदुओं की सुरक्षा की गारंटी वहां है और दंगाइयों पर NSA लगाने की भी गारंटी है। अब देखना होगा कि अगला कदम क्या होता है और इसके पीछे जो ताकतें हैं षड्यंत्रकारी वो कौन है, उनका चेहरा भी थोड़े दिन में खुलासा होगा, हम सबके सामने आएगा। आपकी क्या राय है जरूर कमेंट में लिखें, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट इस वीडियो के माध्यम से है कि कोई भी इस तरह की किसी की धार्मिक भावना आहत करने वाली वीडियो और या पोस्ट ना डालें जिससे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब होती हो। वंदे मातरम, जय श्री राम।